Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you R T I Act two thousand five and R T I Amendment Act two thousand nineteen. तो ये जो R T I Act है मैं दो पार्ट्स में कवर अप करूंगी। तो जो ये पार्ट वन है इसकी वीडियो मैं आज बना रही हूँ, पार्ट टू मैं इसके बाद अपलोड कर दूंगी। ओके, सो जो लोग आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं मैं उनको बता दूं कि मैंने इससे पहले भी बिजनेस लॉ की, कंपनी लॉ की और स्टैटिस्टिक्स की वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं उसका लिंक जो है ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट्स में दे दूंगी, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों को मोटिवेशनल कोट्स या मोटिवेशनल स्टोरीज देखना अच्छा लगता है तो मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट्स में दे दूंगी, आप चाहे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। So without wasting any time let's get started. अब RTI की हिस्ट्री जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि RTI होता क्या है। RTI का मतलब होता है right to information, मतलब सूचना का अधिकार। देखिए, अगर आपको किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से कोई भी सूचना चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप उस डिपार्टमेंट से वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। वो आप कैसे ले सकते हो? आप एक RTI फाइल करके वो इंफॉर्मेशन उनसे पूछ सकते हैं। सिंपल सी एग्जांपल देती हूँ, जब आप कोई गवर्नमेंट एग्जाम देते हैं, कोई कॉम्पिटिटिव पेपर देते हैं, तो उस केस में जब सिलेक्शन होता है कैंडिडेट्स का तो बहुत RTI फाइल होती है उस समय। मीन्स स्टूडेंट्स आप जो है आप ये RTI फाइल करके पूछ सकते हैं कि आपने क्या क्राइटेरिया फॉलो किया है कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करने सिलेक्ट करने का, ठीक है। तो आप कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से ले सकते हैं और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है उनको वो इंफॉर्मेशन देनी ही पड़ेगी जो पब्लिक अथॉरिटी है। ओके, अब आ जाते हैं हम हिस्ट्री ऑफ RTI. ये RTI स्टैंड्स फॉर, ये मैं बता चुकी हूँ आप लोगों को। अब देखिए, RTI आने से पहले ये कहा जाता है कि जो RTI है वो फंडामेंटल राइट का एक पार्ट था, ठीक है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक फंडामेंटल राइट गिवन है, सेक्शन जो हमारा आर्टिकल नाइनटीन वन ए के अंडर गिवन है, और वो कहता है कि हर सिटीजन को अधिकार है freedom of speech and expression. Speech होता है बोलना, एक्सप्रेस एक्सप्रेशन मतलब अपने आप को एक्सप्रेस करना, ठीक है। तो अब ये वाला अधिकार कैसे जुड़ा हुआ है RTI के साथ? देखिए, हम किसी भी चीज को एक्सप्रेस कब करेंगे, कब बोलेंगे? जब हमें उस चीज के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन होगी, अदरवाइज हम कैसे बोल सकेंगे कुछ भी, ठीक है। तो और इंफॉर्मेशन कैसे आएगी? इंफॉर्मेशन आएगी RTI के थ्रू, ठीक है। तो ये कहा जाता था कि जो RTI था, right to information act आने से पहले भी उसका जो कुछ पार्ट था वो इस राइट के साथ जुड़ा हुआ था जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है।
अब RTI act तो हमारा दो हज़ार पाँच में आया, लेकिन इससे पहले क्या था इंडिया में? इससे पहले भी एक एक्ट था जो कि बहुत कम लोगों को पता होगा कि फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट था, दो हज़ार दो में आया था ये एक्ट। लेकिन ये जो एक्ट था ये इतना स्ट्रांग नहीं था। अब इसमें भी बहुत सारी कमियां थी। क्या थी इसमें? क्या था कि जो सिटीजन्स थे, जो भी लोग थे, उनको राइट नहीं दिया गया था जो कि हमें RTI में दिया गया है। एंड मोर ओवर इसमें कंपल्शन नहीं थी। अगर आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से इंफॉर्मेशन मांगते हो तो ये ज़रूरी नहीं था कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट दे भी सकता था और नहीं भी दे सकता था। और ऊपर से जैसे RTI में पेनल्टीज है, इसमें कुछ भी पेनल्टी नहीं थी। अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन नहीं देता है तो उनके लिए कोई सज़ा नहीं थी, तो वो दे भी सकते थे, नहीं भी दे सकते थे। और ऊपर से कोई भी कमीशन डेवलप नहीं था, इंफॉर्मेशन कमीशन जो था वो वो इसमें नहीं था जो कि हमने RTI में बनाए। इन केस अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन नहीं देता है तो आप उनके पास अपील वगैरह लेके जा सकते हो, लेकिन ये चीज़ें मिसिंग थी फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट, ठीक है। तो इसको रिप्लेस किया था RTI एक्ट ने, जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग एक्ट था दो हज़ार पाँच में। और RTI ने सबसे ज्यादा चीज क्या इंपॉर्टेंट क्या की थी कि उसने मैंडेट कर दिया था टाइमली रिस्पॉन्स। मैंडेट का मतलब होता है कंपलसरी, कि अगर आपने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या पब्लिक अथॉरिटी से कोई इंफॉर्मेशन मांगी है तो वो आपको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर देनी ही पड़ेगी, जो कि हमारा फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट में मिसिंग था। ओके, नेक्स्ट is introduction. अब देखो RTI बिल कब आया था, कब पास हुआ था। देखो अगर तो ये RTI आप कॉम्पिटिटिव पेपर के लिए पढ़ रहे हो तो आपके लिए डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए कि बिल आ, कब आया था, क्योंकि कई बार कॉम्पिटिटिव पेपर में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो लोकसभा में ये पास हुआ था इलेवेंथ मई दो हज़ार पाँच को, राज्यसभा में ट्वेल्थ मई दो हज़ार पाँच को, और उस समय प्रेसिडेंट ने कब पास किया था इसको? प्रेसिडेंट ने फिफ्टींथ जून दो हज़ार पाँच को इसे पास किया था। और उस समय जो प्रेसिडेंट थे दो हज़ार पाँच में जब RTI एक्ट आया था, तब डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम थे और उन्होंने पास किया था इसको। और ये जो एक्ट है RTI एक्ट, ये कंप्लीटली फुली इनटू फोर्स कब आया था? ट्वेल्थ अक्टूबर दो हज़ार पाँच में आया था, ठीक है। अब मैंने आपको कॉम्पिटिटिव पेपर का बोला है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बीकॉम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है या फिर बीबीए जो भी लॉ का के लिए पढ़ रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आप इंट्रोडक्शन में ये जरूर लिखिए, ये जो है आपको ज्यादा मार्क्स स्कोर करेगा। एंड सेक्शन वन कहता है RTI एक्ट का कि ये जो एक्ट है RTI act दो हज़ार पाँच, ये होल ऑफ the India में अप्लाई होता है। देखो पहले क्या होता था, जब तक मतलब जम्मू एंड कश्मीर पे ये एक्ट अप्लाई नहीं होता था, लेकिन जब से Jammu and Kashmir reorganisation act दो हज़ार उन्नीस आया है उसके बाद से जो RTI है वो जम्मू एंड कश्मीर पे भी लागू हो गया है। क्लियर?
Next is R T I empowers every citizen to seek any information from the government, public officers and public authority. R T I एक पावर देता है सिटीजन को, हर सिटीजन ऑफ इंडिया को, कि वो कोई भी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट से ले सकता है या पब्लिक ऑफिसर से ले सकता है या फिर किसी भी पब्लिक अथॉरिटी से कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकता है। Some information which are confidential in nature are not provided to public by Official Secret Act nineteen twenty three. देखिए, एक एक्ट है official secret act nineteen twenty three, इसमें कुछ इंफॉर्मेशन है कि जो सीक्रेट ही रखनी है, जो लोगों को नहीं बतानी है। तो वैसे तो हर इंफॉर्मेशन पब्लिक को दी जाती है, लेकिन कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कॉन्फिडेंशियल इन नेचर है, जो लोगों को नहीं देनी है, या फिर जो इंफॉर्मेशन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंडर गिवन है वो लोगों को नहीं देनी है, उसके रिगार्डिंग आप RTI फाइल नहीं कर सकते। अदरवाइज सारी इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग आपको आप RTI फाइल करके जो है इंफॉर्मेशन जान सकते हैं। जब RTI act दो हज़ार पाँच आया था और वो कम्प्लीटली जब फोर्स में आया था, तो उसके बाद जब पहली RTI हुई थी तो वो किसने फाइल करी थी? वो एक पर्सन था जिसका नाम था शाहिद रजा बर्ने ने पहली RTI फाइल करी थी। और किस पे करी थी? एक पुलिस स्टेशन पे करी थी, पुणे के पुलिस स्टेशन में। ओके, ये थोड़ी सी आपको जीके भी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट is, अब आ जाओ डेफिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। अब हम इंफॉर्मेशन की तो बात कर रहे हैं, सूचना की बात कर रहे हैं, लेकिन ये इंफॉर्मेशन में आता क्या क्या है? तो ये हमें सेक्शन टू सबसेक्शन एफ के अंडर गिवन है। देखिए, जब भी आपको डेफिनेशन लिखने को आती है ना, तो डेफिनेशन में आप अपनी एडिशन नहीं कर सकते, जैसे लाइन टू लाइन ही आपको लिखना होता है डेफिनेशन में। आप मीनिंग में अपना एड ऑन कर सकते हैं, लेकिन डेफिनेशन आपको एज it is learn करनी पड़ती है। और अगर आप उसमें आप आपको सेक्शन लिखना भी बहुत जरूरी होता है डेफिनेशन में, अदरवाइज आपके नंबर कट जाते हैं। और लॉ के एग्जाम में मुझे बहुत से स्टूडेंट्स पूछते हैं, मैम सेक्शन लिखना है नहीं लिखना है। देखिए, अगर आपको वैसे तो अगर आप सेक्शन लिखेंगे आपको ज्यादा मार्क्स स्कोर होंगे, लेकिन अगर आप भूल गए हैं सेक्शन तो गलत लिखने से बेटर है कि आप मत लिखिए। ओके, अब इंफॉर्मेशन क्या होती है? Information means any material in any form including records, documents, memos. मतलब ये इंफॉर्मेशन किसी भी फॉर्म में हो सकती है, जिस जो डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, मेमो हो सकता है, ईमेल हो सकता है, press release, circular, log book, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, रिपोर्ट, पेपर, सैंपल, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म की इंफॉर्मेशन भी हो सकती है, ठीक है, या फिर कोई प्रिंटेड फॉर्म, कुछ भी कोई इंफॉर्मेशन हो सकती है। And information related to any private body which can be accessed by the public authority. अभी मैंने बोला था कि आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते, लेकिन यहाँ पे ये लाइन देखिए क्या लिखा है, information relating to private body, मतलब कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो है तो प्राइवेट बॉडी से रिलेटेड, लेकिन उसको पब्लिक अथॉरिटी का एक्सेस है, मतलब पब्लिक अथॉरिटी उसे ले सकती है या फिर उसको एक्सेस कर सकती है, तो उस केस में वो वाली इंफॉर्मेशन जो है वो इस इंफॉर्मेशन में इंक्लूडेड है। ओके, कई बार कॉम्पिटिटिव पेपर में ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि ये सारे दे देते हैं और पूछ लेते हैं कि क्या इनमें से एक ऐसा है जो इंफॉर्मेशन में इंक्लूड नहीं है, वो आप देखिए। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से लर्न करिएगा।
Next is definition of public authority. अब पब्लिक अथॉरिटी क्या होता है? पब्लिक, अब हम बात तो कर रहे हैं कि पब्लिक अथॉरिटी से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, हम RTI पब्लिक अथॉरिटी पे फाइल कर सकते हैं। अब ये है क्या पब्लिक अथॉरिटी? ये section two sub section H के अंडर आती है। Public authority means any authority और body of institution of self government, मतलब कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश और कॉन्स्टिट्यूटेड, कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन जो गवर्नमेंट है जिसको एस्टैब्लिश किया गया है या फिर कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, किसके अंडर? कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर, या फिर उसे पार्लियामेंट के किसी लॉ के अंडर बनाया गया है, या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के किसी लॉ के अंडर बनाया गया है, या फिर किसी भी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन इशू करके उसे बनाया गया है। ठीक है, कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन जिसको गवर्नमेंट फाइनेंस करती है। ठीक है, अब गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन तो होगा ही होगा, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन भी हो सकता है जो नॉन गवर्नमेंट है, लेकिन अगर उसे फंड मिलता है या फाइनेंस मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, तो उस केस में वो भी पब्लिक अथॉरिटी के अंडर आ जाता है। Clear? Next is definition of right to information. ये सेक्शन टू सबसेक्शन जे के अंडर गिवन है। इसका क्या मतलब है? Means right to information accessible under this act. अब हमें किस तरीके की इंफॉर्मेशन हम एक्सेस कर सकते हैं under the control of public authority includes the right to, कि हम क्या इंस्पेक्ट कर सकते हैं, किस तरीके की इंफॉर्मेशन क्या कर सकते हैं हम। इंस्पेक्शन ऑफ वर्क, हम वर्क को इंस्पेक्ट कर सकते हैं, किसी भी डॉक्यूमेंट को ले सकते हैं, कोई रिकॉर्ड ले सकते हैं, या फिर उनसे इंफॉर्मेशन हम क्या मांग सकते हैं, कोई नोट्स मांग सकते हैं, या किसी कॉपी का एक्सट्रैक्ट मांग सकते हैं। ठीक है, कोई भी रिकॉर्ड मांग सकते हैं, या फिर कोई भी सैंपल ऑफ मटेरियल मांग सकते हैं, सर्टिफाइड सैंपल, और वो इंफॉर्मेशन हम किसी भी फॉर्म में मांग सकते हैं। हम प्रिंटेड फॉर्म में मांग सकते हैं कि हमें प्रिंट आउट दो वो इंफॉर्मेशन, या फिर हमें डिस्क की फॉर्म में दो, हमें फ्लॉपी में डाल के दो, या वीडियो कैसेट की फॉर्म में डाल के दो, या फिर हमें किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मोड में हमें डाल के दो। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन जो है हम किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं, ये हमारा अधिकार है। Clear? Next is third party. देखो पार्टीज कौन कौन सी होती है। एक तो वो पर्सन होता है जो RTI फाइल करता है, जिसको इंफॉर्मेशन चाहिए, एक वो पार्टी हो गई। अब आप public information officer के ऊपर RTI फाइल करते हैं, उस डिपार्टमेंट के public information officer के ऊपर, तो वो सेकंड पार्टी हो गई। ठीक है, थर्ड पार्टी कौन होगी? थर्ड पार्टी मींस इन दोनों पार्टियों के अलावा अगर कोई तीसरी पार्टी है, मतलब कई बार क्या होता है आप किसी और के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन मांगते हो public information officer से, तो वो थर्ड पार्टी हो गई। मतलब इन दोनों के अलावा जो पार्टी है वो थर्ड पार्टी है। ये सेक्शन टू सबसेक्शन एन के अंडर गिवन है। डेफिनेशंस तो देखो बहुत सारी है, लेकिन मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट ही कवर अप करी है, अदरवाइज वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अब आ जाओ objectives of R T I. Right to information के क्या ऑब्जेक्टिव है, इस एक्ट के क्या ऑब्जेक्टिव है?
R T I act लिखना इसके आगे, मैं भूल गई एक्ट लिखना। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है to empower the citizen. Citizen को पावर देना कि उसे पता लग सके कि गवर्नमेंट क्या काम कर रही है, अगर उसको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो ले सके, मतलब उसके पास इतनी पावर हो कि वो RTI फाइल करके कोई भी इंफॉर्मेशन पता कर सके। Next is to promote the transparent environment and accountability in government department. Accountability का मतलब होता है जवाबदेही। अब देखिए, अगर एक आम नागरिक को पता होगा, अगर उसको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए कि भाई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में ये काम हो रहा है, कैसे हो रहा है, इन्होंने कैसे किया है ये काम, ठीक है, इसका क्या प्रोसीजर ये फॉलो कर रहे हैं, तो अगर हम RTI डाल के वो इंफॉर्मेशन ले लें गवर्नमेंट से तो हमें वो पता चल जाएगा। तो एक तरह से ट्रांसपेरेंसी डेवलप हो गई है RTI से कि लोगों को पता लग जाता है अब कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आप कोई भी इंफॉर्मेशन उनसे ले सकते हैं, ठीक है। और अकाउंटेबिलिटी, गवर्नमेंट भी जवाबदेह है कि हमने ये काम कैसे किया, ठीक है, उनको आंसर देना पड़ता है अगर उनके ऊपर कोई RTI फाइल होती है किसी भी काम के रिगार्डिंग, किसी भी इंफॉर्मेशन के regarding. Next is to reduce the corruption. अब करप्शन कैसे रिड्यूस होती है? गवर्नमेंट को पता है कि हमसे कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन को पता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को, पब्लिक अथॉरिटी को पता है कि हमसे कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है कि आपने ये कैसे आ, करा, ये काम कैसे करा, या फिर अगर आपने कोई कैंडिडेट किसी जॉब के लिए सिलेक्ट करे तो आपने कैसे करे, ठीक है। तो उनको पता है कि हमारे ऊपर RTI फाइल हो सकती है, तो इससे क्या हुआ कि करप्शन जो है वो रिड्यूस होती है, करप्शन के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं। It helps the citizen to have the knowledge about the working of the government. Citizen को पूरी नॉलेज हो जाती है कि गवर्नमेंट में कैसे काम हो रहा है, क्योंकि अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आ रही तो आप RTI डाल के उनसे पूछ सकते हैं कि आपने ये काम कैसे किया, आप कैसे कर रहे हैं। और इससे क्या होता है, डेमोक्रेसी भी आ जाती है, लोकतंत्र जो है वो फोर्स में आ जाता है। तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे RTI के, तो आप I hope आपको ये समझ आ गए होंगे। Next is section three of R T I act two thousand five. अब सेक्शन थ्री क्या कहता है RTI का? ये कहता है कि सारे सिटीजन जो इंडिया के सिटीजन हैं उनको हक है <clears throat> right to information का। जो ये राइट है ये अवेलेबल है इंडिया के सिटीजन्स को, मतलब इंडिया के सिटीजन्स को ये हक है वो कभी भी RTI फाइल करके किसी भी पब्लिक अथॉरिटी पे कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब देखो, एनआरआई जो है अब तक जो है वो एनआरआई फाइल नहीं कर सकता था RTI, लेकिन अब ये कुछ न्यू अमेंडमेंट हुई है दो हज़ार अठारह में कि एनआरआई भी RTI फाइल कर सकता है, लेकिन हर केस में नहीं, सिर्फ कुछ स्पेशल केसेस हैं उसी में फाइल कर सकता है। ये जो हमारी आ, लोकसभा की वेबसाइट है उसमें अपडेट हो रखा है ये चीज़ का, ठीक है। तो मतलब कुछ स्पेशल केसेस में ही एनआरआई फाइल कर सकता है, अदरवाइज सारे सिटीजन्स को हक है। सेक्शन थ्री कहता है कि वो RTI फाइल करके कोई भी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से या फिर पब्लिक अथॉरिटी से ले सकते हैं।
Next is section four क्या कहता है? सेक्शन फोर कहता है कि जो पब्लिक अथॉरिटीज है, जितनी भी हमने पब्लिक अथॉरिटी अभी पढ़ी है ना कि क्या होती है, उनकी क्या जिम्मेदारियां हैं, क्या ऑब्लिगेशंस हैं, क्या ड्यूटीज है। सबसे पहला है every public authority shall maintain all the records in a manner which facilitates the R T I under this act. ठीक है, हर पब्लिक अथॉरिटी का ये फर्ज बनता है कि वो सारे रिकॉर्ड्स को अच्छे से मेंटेन करके रखे जिससे RTI को फैसिलिटेट मिले, मीन्स RTI को फैसिलिटेट करे, RTI को हेल्प मिले। ठीक है, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी RTI उनके ऊपर लगे तो वो इजीली जो है अपने रिकॉर्ड से इंफॉर्मेशन निकाल के उनको दे सके। वो तभी हो सकेगा ना अगर उन्होंने रिकॉर्ड अच्छे से मेंटेन कर रखे हैं। अगर रिकॉर्ड ही मेंटेन नहीं करे हैं तो आप RTI का आंसर कैसे देंगे। Next is public authority shall publish the information within one twenty days of enactment of this act. जैसे ही एक्ट इनेक्ट हुआ था तो हर पब्लिक अथॉरिटी की ये जिम्मेदारी थी, उन्हें कहा गया था कि एक सौ बीस दिन के अंदर अंदर आपको ये बताना पड़ेगा, ये पब्लिश करना पड़ेगा कि आपका ऑर्गेनाइजेशन के क्या पर्टिकुलर्स हैं, क्या है आपका ऑर्गेनाइजेशन, क्या फंक्शंस हैं, क्या ड्यूटीज हैं, ऑफिसर्स की क्या पावर्स हैं, एम्प्लॉयज की क्या पावर्स हैं, ठीक है, आप आप कैसे सुपरवाइज करते हो अपने काम को, रूल्स रेगुलेशंस क्या है, क्या कॉम्पनसेशन देते हो, नेम एंड डेजिग्नेशन ऑफ कि जो आपने public information officers बनाए हैं उनके क्या नाम है और उनके क्या पद है, डेजिग्नेशन होता है किस पद पे है वो, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा एक सौ बीस दिन के अंदर अंदर। और अगर आप कोई इंपॉर्टेंट पॉलिसी फॉर्मुलेट करते हो या फिर आप कोई ऐसा डिसीजन लेते हो, पब्लिक अथॉरिटी अगर ऐसा कोई डिसीजन लेती है जिसका असर सीधा पब्लिक के ऊपर है, तो आपको उस पॉलिसी के रेलेवेंट फैक्ट, उसके इंपॉर्टेंट फैक्ट भी पब्लिश करने पड़ेंगे। Clear? Next is section five. अब सेक्शन फाइव क्या कहता है? Designation of public information officers. ठीक है, अब यहां पर आप डेजिग्नेट करते हो public information officers को। दो तरह के पीआईओ होते हैं। अब कहीं पे आपको पीआईओ लिखा हुआ मिलेगा तो आप ये समझ लेना कि वो public information officer है। तो दो तरह के होते हैं, एक होता है एपीआईओ और एक होता है पीआईओ। एपीआईओ होता है हमारा असिस्टेंट public information officer और पीआईओ होता है state P I O and central P I O. देखो, अगर तो आपका जो पब्लिक अथॉरिटी है वो स्टेट लेवल की है तो वहां पर स्टेट पीआईओ होगा। अगर वो सेंट्रल लेवल की है गवर्नमेंट, मतलब वो नेशनल लेवल की पब्लिक अथॉरिटी है या नेशनल लेवल का डिपार्टमेंट है, तो वहां पे जो पीआईओ बनेगा वो सेंट्रल पीआईओ बनेगा, central public information officer. Okay, अब असिस्टेंट बनाना है कि नहीं बनाना, बना भी सकते हो नहीं भी बना सकते हो, ठीक है, तो ये जरूरी नहीं है, लेकिन कई जो बड़े डिपार्टमेंट्स होते हैं वहां पे एपीआईओ भी रहते हैं।
Every public authority designate many officers as central public information officer और state public information officer within hundred days of enactment of this act. जैसे ही ये एक्ट एनेक्ट हुआ था तो हर पब्लिक अथॉरिटी को ये बोला गया था कि आपको सौ दिन के अंदर अंदर अपने ऑफिसर्स को, या तो सेंट्रल पब्लिक ऑफिसर, अगर तो वो आ, मैंने आपको अभी बताया है कि अगर नेशनल लेवल की पब्लिक अथॉरिटी है तो वहाँ पे सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर आपको बनाना पड़ेगा। अगर वो स्टेट लेवल की पब्लिक अथॉरिटी है तो वहाँ पर आपको जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर बनाना पड़ेगा वो होगा हमारा स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, वो आपको अपॉइंट करना पड़ेगा सौ दिन के अंदर अंदर। ठीक है, तो ये जरूरी नहीं है कि आप स्पेशल पर्सन को लेके आओगे पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर बनाने के लिए, जो ऑलरेडी लोग वहाँ काम कर रहे हैं उनको भी आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हो कि इस डिपार्टमेंट के पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर आप हो। अब इनका काम क्या होता है स्टेट पी आई ओ और सेंट्रल पी आई ओ का? ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अगर कोई भी RTI आती है उनके डिपार्टमेंट पे तो इन, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इनको आंसर देना पड़ता है उस RTI एप्लीकेंट को। Clear? Next is section six क्या कहता है? सेक्शन सिक्स हमें बताता है कि हम RTI कैसे फाइल करेंगे। अब हमने पढ़ तो लिया कि RTI कुछ होता है, हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि RTI को फाइल कैसे करते हैं, कैसे हम एप्लीकेशन भेजेंगे एपीआईओ और या फिर पीआईओ को। तो सबसे पहले आपको RTI, जैसे अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए किसी भी पब्लिक अथॉरिटी के कोई भी किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो आप क्या करेंगे, आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे। ठीक है, अब वो एप्लीकेशन आप रिटर्न फॉर्म में भी हो सकती है, हैंड रिटर्न भी कर सकते हो, या फिर आप कंप्यूटर पे टाइप करवा सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी हो सकती है, मतलब टाइप्ड फॉर्मेट में भी होती है। देखिए, अगर आप रिटर्न में लिख रहे हो तो आपकी हैंडराइटिंग इतनी लेजिबल होनी चाहिए कि वो इजिली पढ़ने में आए, अदरवाइज आप कोशिश करिए कि इसे टाइप ही करवा दीजिए। ठीक है, और वो किसी भी लैंग्वेज में हो सकती है, इंग्लिश में हो सकती है, हिंदी में हो सकती है, या फिर उस एरिया की कोई भी ऑफिशियल या लोकल लैंग्वेज में हो सकती है। क्लियर? अब क्या करेंगे, आपने एप्लीकेशन बना ली, आपको फी पे करनी पड़ेगी दस रुपये। अब ये जो फी है ये स्टेट के अकॉर्डिंग भी वेरी करती है, अदर कंडीशंस के अकॉर्डिंग भी वेरी करती है, मतलब ज़्यादा भी हो सकती है। और इसमें ये है कि there is no fee for the people below poverty line. जो लोग पावर्टी लाइन से नीचे हैं उनके लिए कोई फी नहीं है, उनको कोई फी पे नहीं करनी है RTI फाइल करने के लिए, अदरवाइज बाकी लोगों को कम से कम दस रुपये पे करने ही है। लेकिन अगर आप पावर्टी लाइन के नीचे हैं तो आप फी मत पे करिए, लेकिन आपको ये मेंशन करना पड़ेगा कि आप पावर्टी लाइन के नीचे आते हैं। ठीक है, An applicant making a request for information shall not be required any to give any reason for requesting the information. इसका मतलब ये है कि अगर आपको किसी चीज़ के रिगार्डिंग गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, ठीक है, तो आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है अपनी एप्लीकेशन में कि ये इंफॉर्मेशन मुझे क्यों चाहिए, आपको ये मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। और ना ही आपको अपनी एप्लीकेशन में कोई भी अपनी पर्सनल डिटेल देने की ज़रूरत है। हाँ, लेकिन आपको इतनी डिटेल तो देनी है ताकि वो आपको कांटेक्ट कर सके। बाकी अपने बारे में कि मैं इस पोजीशन में हूँ, मैं यहाँ जॉब करता हूँ, ये सब आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी, कि जब भी आप RTI फाइल करें वो कोशिश करिए कि आप रजिस्टर्ड पोस्ट से ही जो है वो RTI भेजें। इससे क्या मतलब है, आप ऑर्डिनरी पोस्ट मत यूज़ करिए, क्योंकि ऑर्डिनरी पोस्ट में क्या होता है, हम जो पोस्ट बॉक्स होता है उसमें डाल देते हैं, हमें ये नहीं पता कि वो कब गई हमारी डाक जो भी है, तो हमारे पास डेट का प्रूफ नहीं होता। अदरवाइज अगर आप रजिस्टर्ड से करेंगे तो आपको एक वो स्लिप देते हैं, आपके पास प्रूफ रहता है कि मैंने इस दिन पोस्ट करी, तो आप फिर ये मान के चलिए कि दो से सात दिन तो लग ही जाएंगे वहां पहुंचने के लिए, इतने दिन तो आप मान के चलिए। फिर आप टाइम लिमिट काउंट करना स्टार्ट कर सकते हैं कि भाई इतने दिनों के बाद मुझे इन्फॉर्मेशन मिल जानी चाहिए। वो हम आगे पढ़ेंगे कि क्या टाइम लिमिट है, लेकिन वो आप तभी काउंट कर पाओगे ना अगर आपके पास ये इन्फॉर्मेशन होगी कि आपने कब उसको भेजा, उस RTI को कब फाइल करा। और वो वैसे तभी हो सकती है अगर आपने रजिस्टर्ड पोस्ट करी है, अगर आपने ऑर्डिनरी करी है तो आपके पास प्रूफ नहीं रहेगा। ओके, अब आप एप्लीकेशन बना के किसको भेज देते हैं, उस डिपार्टमेंट के पीआईओ को भेज देते हैं। जिस डिपार्टमेंट को आप भेजना चाह रहे हैं उस डिपार्टमेंट में जो पीआईओ होगा उसके नाम आप RTI फाइल करके उनको उनके एड्रेस पे भेज देंगे। अब वो इंफॉर्मेशन उनके पास मिल जाएगी। अब सेक्शन सेवन क्या कहता है कि डिस्पोजल ऑफ रिक्वेस्ट। अब आपने RTI फाइल कर दी, अब उनको कितनी जल्दी आंसर देना है, कितनी टाइम पीरियड है उनके पास आंसर देने के लिए। देखो, अगर तो आपने इंफॉर्मेशन मांगी है एपीआईओ से, असिस्टेंट public information officer से, तो एपीआईओ का फर्ज बनता है कि वो कम से कम मैक्सिमम पैंतीस दिन के अंदर अंदर आपको इंफॉर्मेशन देगा जो भी आपने इंफॉर्मेशन मांगी है। ठीक है, thirty days plus five days as per section five sub section two के अंदर पांच दिन उन्हें एक्स्ट्रा दिए जाते हैं जिस दिन आपको रिक्वेस्ट मीन्स I. अब ये पैंतीस दिन कब से काउंट होंगे, जब उनको RTI मिली है, ये नहीं कि जब आपने पोस्ट करी है। ठीक है, अगर आपने फर्स्ट डेट को पोस्ट करी है तो आप एक हफ्ता मान के चलो कि एक हफ्ता तो लग ही गया होगा, दो से सात दिन आप मान के चलो। तो अगर बाई चांस उनको मिली है जाके सेवन डेट को, तो जो पैंतीस दिन काउंट होंगे वो सेवन डेट से होंगे, ना कि फर्स्ट डेट से होंगे। ठीक है, तो जिस दिन उनको रिक्वेस्ट की रिसीट मिली है, मतलब मिली है रिक्वेस्ट RTI की, तो उस दिन से काउंट होंगे। तो एपीआई को कम मैक्सिमम जो है पैंतीस दिन के अंदर अंदर आंसर देना पड़ता है, उस इंफॉर्मेशन को देना पड़ता है। अगर आपने पीआईओ को दी है तो उसको तीस दिन के अंदर अंदर, तीस दिन of the receipt of the request के अंदर आपको इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है। देखिए, अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो लाइफ एंड लिबर्टी के साथ जुड़ी हुई है, किसी की जिंदगी के साथ या किसी की आज़ादी के साथ जुड़ी हुई है, मतलब जिंदगी और मौत का मामला है, तो वहां पे जो पीआईओ है उसको इंफॉर्मेशन तीस दिन में नहीं अड़तालीस घंटे में देनी पड़ती है, forty eight hours of the receipt of the request, अगर लाइफ एंड लिबर्टी के साथ रिलेटेड है।
नेक्स्ट है if information sought belong to the third party, अगर जो आपने इंफॉर्मेशन मांगी है वो किसी थर्ड पार्टी के साथ रिलेटेड है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग आपने इंफॉर्मेशन मांगी है, तो उस केस में आपने पीआईओ से किसी थर्ड पार्टी की इंफॉर्मेशन मांगी है, तो पीआईओ क्या करेगा, एक नोटिस भेजेगा किसको, उस थर्ड पार्टी को जिसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आपने मांगी है, ठीक है। तो वो उसको नोटिस देगा कि तुम्हारे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन मांगी गई है और हम डिस्क्लोज करने वाले हैं उस इंफॉर्मेशन को, ठीक है। तो अब अगर उसने नोटिस भेजा है थर्ड पार्टी को, तो उस केस में जो public information officer है वो मैक्सिमम चालीस दिन के अंदर अंदर वो इंफॉर्मेशन जो है किसको प्रोवाइड करेगा, RTI एप्लीकेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे दिन थोड़े ज्यादा है क्योंकि पीआईओ को नोटिस भेजना पड़ता है थर्ड पार्टी को, क्योंकि उसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन वो दे रहे हैं, तो यहाँ पे फोर्टी डेज है, ओके। अब if application is rejected then A P I O and P I O have to give a suitable reason for the rejection of application. देखो, अगर आपने एप्लीकेशन भेजी RTI और आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई, मतलब आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, रिजेक्ट हो गई, तो पीआईओ को सूटेबल रीजन देना पड़ता है कि उन्होंने क्यों रिजेक्ट करी। When P I O and A P I O give no reply after the lapse of time, means उन्होंने मतलब कोई रिप्लाई नहीं दिया, टाइम निकल गया और टाइम रिप्लाई ही नहीं आया। और थर्ड केस है when the applicant is not satisfied, उन्होंने रिप्लाई तो दिया आपको लेकिन आप सेटिस्फाइड नहीं हो उस रिप्लाई से, तो आपके पास क्या ऑप्शन रह जाता है। तो इन तीनों केसेस में आपके पास एक हक है कि आप अपील कर सकते हो सेक्शन नाइनटीन में, जो कि हम सेकेंड वीडियो में कवर अप करेंगे, Okay. Next is section eight. अब सेक्शन एट क्या कहता है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप हर तरह की इंफॉर्मेशन ले सकते हो RTI के थ्रू, लेकिन कुछ ऐसी एग्जाम्पशन है, कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी है जो आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। ये सेक्शन एट में गिवन है। वो इंफॉर्मेशन कौन कौन सी है? अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो देश की सिक्योरिटी के साथ जुड़ी है, साइंटिफिक इकोनॉमिक इंटरेस्ट के साथ जुड़ी है, या देश की सोवरेनिटी, अखंडता के साथ, इंटीग्रिटी के साथ जुड़ी है, तो वो इंफॉर्मेशन आप नहीं ले सकते। जैसे कि आप मिलिट्री सीक्रेट नहीं पूछ सकते RTI में। आप ये नहीं पूछ सकते कि हमारे देश पे हमला हुआ था, आपने कैसे प्रोटेक्शन करी, आपने कौन कौन से हथियार यूज़ करे, आपके पास कितने प्लेन हैं, कितने जेट फाइटर जेट है, तो ये इंफॉर्मेशन आप नहीं ले सकते क्योंकि हमारे देश की सिक्योरिटी से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो ये आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। अगर आप RTI डालते भी हैं तो वो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो जाएगी सेक्शन एट के अंडर। अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कोर्ट ने ही मना कर दिया है कि लोगों को तक ना पहुंचाई जाए, तो वो इंफॉर्मेशन आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। कोई ट्रेड सीक्रेट है, कोई पेटेंट है, फॉर्मूला है, कोई कमर्शियल कॉन्फिडेंस है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, वो इंफॉर्मेशन भी आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। अब मैं सिंपल आपको एग्जांपल देती हूँ। जैसे अगर आप कोका कोला से बोलेंगे कि आप अपना फॉर्मूला हमें डिस्क्लोज कर दो RTI के थ्रू कि आप कैसे बनाते हो कोका कोला, कोई रेसिपी है, किसी ब्रांड की कोई रेसिपी है, प्रॉपर पेटेंट है उनका कि वो बनाते हैं, तो आप ये चीज RTI के थ्रू नहीं पूछ सकते। ओके, अगर आप पूछते हैं तो वो रिजेक्ट हो जाएगी आपकी application. Next is information the disclosure of which would endanger the life of a physical safety of any person. कोई ऐसी इंफॉर्मेशन अगर वो लोगों तक पहुंच गई तो किसी इंसान को खतरा हो जाएगा, जिंदगी का खतरा हो जाएगा। अब मैं इसकी एग्जांपल देती हूँ, जैसे अब जो गवर्नमेंट है, जो पुलिस स्टेशंस हैं, ये भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, ये कई बार कुछ लोगों को सिक्योरिटी गार्ड्स इशू करते हैं, मतलब सिक्योरिटी गार्ड्स दिए रहते हैं कई लोगों को। तो आप RTI डाल के ये नहीं पूछ सकते कि आपने सिक्योरिटी गार्ड्स को कौन कौन से हथियार दे रखे हैं, उनके पास आ, कौन से वेपन्स हैं प्रोटेक्शन के लिए, तो आप ये नहीं पूछ सकते RTI से। क्यों? क्योंकि उससे आ, जिस पर्सन को सेफ्टी मिली है आ, उस पर्सन की लाइफ पे खतरा हो जाएगा। तो ऐसी चीज़ें आप RTI में नहीं पूछ सकते। या फिर आप किसी ऐसे आ, मतलब उस डिपार्टमेंट में किसी कोई की पर्सनल तरह की इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते, ठीक है, पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते जिसका पब्लिक से कोई लेना देना नहीं है, ऐसी इंफॉर्मेशन आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। या फिर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि फॉरेन गवर्नमेंट ने हमारे देश को दी है, जो कि बहुत कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है, आप वो नहीं ले सकते RTI के थ्रू। या कुछ इस तरीके की इंफॉर्मेशन अगर आप लेंगे तो जो पार्लियामेंट है उसका विशेष अधिकार टूट जाएगा, ब्रीच मतलब टूट जाएगा, तो ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते। या फिर आप मंत्रिमंडल कैबिनेट के पेपर्स के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते। या फिर कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग है कि कोई इन्वेस्टिगेशन करी गवर्नमेंट ने या किसी डिपार्टमेंट ने कि आपने इन्वेस्टिगेशन में क्या करा, आपने कैसे करा, तो ये चीज़ें आप नहीं पूछ सकते हैं RTI के थ्रू। या फिर इनके अलावा भी कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कि हमारी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट नाइनटीन twenty three में गिवन है, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो इसमें कवर्ड अप है, वो इंफॉर्मेशन भी आप RTI के थ्रू नहीं ले सकते। तो इन इंफॉर्मेशन को छोड़ के आप कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो RTI के थ्रू ले सकते हैं। ओके, अब आ जाओ कुछ अमेंडमेंट्स। अब RTI act two thousand five जो था उसको अमेंड किया गया। वैसे तो इसमें बहुत सारे अमेंडमेंट्स हुई हैं, लेकिन जो ये टू थाउजेंड नाइनटीन की अमेंडमेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी विवादित रही थी ये जब अमेंडमेंट एक्ट आया था। तो अब देखिए इसमें क्या चेंजेस हुए, तो मैं आपको दोनों बताऊंगी। तीन तरह की अमेंडमेंट्स हुई। फर्स्ट अमेंडमेंट क्या हुई हमारी, term of office of C I C and I C. C I C यहाँ पे क्या है, सीआईसी हमारा है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और आईसी है हमारे इंफॉर्मेशन कमिश्नर, ठीक है। सेंट्रल लेवल पे भी और स्टेट लेवल पे भी सीआईसी होते हैं और इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं। तो पहले क्या था RTI act two thousand five में कि ये लोग अपॉइंट हो सकते थे पांच साल या फिर पैंसठ साल, जो जल्दी हो जाए, ठीक है। मींस इनकी जो टर्म ऑफ सर्विस रहती थी वो पांच साल तो रहती थी, या फिर अगर वो सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो गए तो उनको रिटायर कर दिया जाता था, ठीक है। तो ये RTI act two thousand five में था। लेकिन जब ये अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार उन्नीस में आया तो उन्होंने क्या करा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि ये चीज़ हम डिसाइड करेंगे कि वो कितने टाइम पीरियड तक चीफ इंफॉर्मेशन ऑफ कमिश्नर रहेंगे या फिर इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि ये हम डिसाइड करेंगे, स्टेट का भी और सेंट्रल का भी, मतलब स्टेट का सी आई सी और आई सी भी हम डिसाइड करेंगे और सेंट्रल का भी सी आई सी और आई सी की जो टाइम पीरियड है कि मतलब कितने टाइम तक, कितने सालों तक ये रहेंगे जॉब में, ये हम डिसाइड करेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसमें ये चेंज कर दिया। सेकेंड चेंज क्या करा, क्वांटम ऑफ सैलरी का। देखो R T I act two thousand five कहता था कि salary and allowances, chief information commissioner जो है उसके सैलरी अलाउंसेस जो है वो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बराबर होंगे, और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर होगा उसके सैलरी और अलाउंसेस हमारे इलेक्शन कमिश्नर के बराबर होंगे सेंट्रल लेवल पे। ओके, और स्टेट लेवल पे क्या होता है, स्टेट लेवल पे होते हैं स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है, उसकी सैलरी और अलाउंसेस किसके बराबर होगी, इलेक्शन कमिश्नर के बराबर होगी। और जो स्टेट में इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे उनकी सैलरी होगी हमारी चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बराबर। ओके, तो ये था हमारा R T I act two thousand five में। लेकिन R T I जब अमेंडमेंट एक्ट आया तो उन्होंने क्या करा, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि सैलरी इनके बराबर नहीं होगी, सैलरी भी हम ही डिसाइड करेंगे, सेंट्रल लेवल पे भी और स्टेट लेवल पे भी, दोनों चीजें जो है वो केंद्र सरकार ही डिसाइड करेगी। क्लियर। नेक्स्ट क्या अमेंडमेंट आई, डिडक्शन इन सैलरी। पहले क्या होता था, R T I act two thousand five में क्या था कि अगर कोई person chief information commissioner appoint होता था या इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपॉइंट होता था, तो अगर अपॉइंट होने से पहले वो पहले भी कोई गवर्नमेंट जॉब कर चुका है और उसके बेसिस पे उसे कोई पेंशन मिलती है, तो वो उनकी प्रेजेंट सैलरी से काट ली जाती थी। मैं एग्जांपल से बताती हूँ, जैसे आ, किसी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर को इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनने से पहले आ, कोई जॉब करते थे वो गवर्नमेंट जॉब, और उसकी उनको पेंशन मिलती है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, और अभी एट प्रेजेंट उनकी सैलरी है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनने के बाद वन लाख रुपीज़। तो क्या किया जाता था, उनको जो अभी सैलरी दी जाती थी वो सिक्सटी थाउजेंड ही दी जाती थी, वन लाख में से फोर्टी थाउजेंड डिडक्ट कर दिए जाते थे कि वो तो आपको पेंशन से मिल गए हैं, अब आपको सिक्सटी थाउजेंड ही मिलेंगे। क्लियर। तो ये चीज हटा दी गई, ये प्रोविजन हटा दिया गया R T I amendment act two thousand nineteen में। अब देखो गवर्नमेंट जो है उसने अपने कुछ रीजंस दिए थे इस अमेंडमेंट एक्ट को लाने के लिए। गवर्नमेंट ने बोला था कि कुछ जो थे वो टेक्निकल प्रॉब्लम्स थी, कुछ गड़बड़ियां थी R T I act में, जिसको हमने करेक्ट किया है इस अमेंडमेंट एक्ट से। अब देखो गवर्नमेंट ने क्या लॉजिक दिया, क्या रीजन दिया। फर्स्ट रीजन उन्होंने ये बोला कि देखिए जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इक्वल कैसे हो सकता है, उसकी सैलरी इन दोनों के इक्वल कैसे हो सकती है। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हमारा अपॉइंट होता है एक स्टैट्यूटरी लॉ के अंडर, तो ये स्टैट्यूटरी पोस्ट हुई चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूट कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर अपॉइंट होता है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हो गई। ठीक है, तो ये दोनों बराबर कैसे हो सकती है, स्टैट्यूटरी पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के बराबर कैसे हो सकती है। पहला रीजन उन्होंने ये दिया। और सेकंड रीजन उन्होंने क्या दिया कि देखिए अगर तो सैलरी अलाउंस और स्टेटस चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बराबर है, तो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है उसके सैलरी स्टेटस जो है वो सुप्रीम कोर्ट कोर्ट के जज के बराबर होता है। तो इनडायरेक्टली चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का स्टेटस, सैलरी, अलाउंस किसके बराबर हो गया? सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर हो गया इनडायरेक्टली, ठीक है। तो अब लेकिन अगर कोई डिसीजन देता है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, कोई भी अगर उसने डिसीजन दिया है तो आप उस डिसीजन को चैलेंज कर सकते हो कहां पर? हाई कोर्ट में। ओके, तो ये कैसे हो सकता है कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जिसका रुतबा, जिसका status, salary, allowance supreme court के जज के बराबर है, तो उसके डिसीजन को आप हाई कोर्ट में कैसे चैलेंज कर सकते हो? ये तो गलत हो गया ना। तो इस चीज को करेक्ट करने के लिए हमने इनके स्टेटस को बराबर नहीं रखा, इनके सैलरी और अलाउंस को बराबर नहीं करा, और हमने कहा कि ये हम डिसाइड करेंगे कि क्या सैलरी होगी। ओके, तो ये जो रीजंस थे ये कुछ हद तक करेक्ट भी थे, तो इसलिए ये अमेंडमेंट एक्ट आया two thousand nineteen. Okay, so I hope आपको आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इन केस अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं कोशिश करती हूँ सारे कमेंट्स का आंसर देने की, लेकिन मैं पढ़ती सारे कमेंट्स हूँ। आप ये मत सोचिए कि मैम ने आंसर नहीं दिया तो हमारा पढ़ा नहीं है कमेंट। इसका मैं सेकंड वीडियो जल्दी ही लेके आऊँगी, सेकंड पार्ट जो RTI का, उसमें कवर अप हो जाएगा सारा RTI, जिसमें मैं इंफॉर्मेशन कमीशंस, अपील्स और पेनल्टीज कवर अप करूँगी। ओके, अगर आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you.